हेलो एवरीवन, मैं Amit Verma आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Carbo Chemistry क्लासेस में। तो कंटिन्यू करते हैं आज की क्लास।
हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे NAMED REACTION लेक्चर सीरीज में बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन, और इस रिएक्शन का नाम है Stobbe Condensation Reaction. क्या पढ़ेंगे? Stobbe Condensation Reaction. देखिए, हम इस रिएक्शन की अगर बात करें तो ये रिएक्शन क्या होती है आपकी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी क्या होता है, इसकी एक स्टार्टिंग जो होती है वो बहुत ही स्पेसिफिक होती है। इसकी स्टार्टिंग आपके एग्जाम्स में पूछी गई है, असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम्स में पूछी गई है, और ये हमारे ग्रेजुएशन लेवल के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, और साथ में हमारे JAM और NET और GATE एग्जाम्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, अगर हम Stobbe कंडेंसेशन की बात करें तो इसमें जो हमारा कंपाउंड होता है वो एक एल्डिहाइड होगा या, या कीटोन होगा। हमारा एक एल्डिहाइड या कीटोन स्टार्टिंग सबस्ट्रेट की बात करें, और साथ में हम लेते हैं ईस्टर्स ऑफ सक्सिनिक एसिड। क्या लेते हैं? ईस्टर्स ऑफ सक्सिनिक एसिड, और फिर इसको हम किसी बेस की प्रेजेंस में ट्रीट करते हैं। बेस की प्रेजेंस में ट्रीट करते हैं। बेस हमारे क्या होंगे? Sodium ethoxide, sodium methoxide, sodium hydride और बहुत सारे टर्सरी ब्यूटॉक्साइड हम लेते हैं, और साथ में एक हमारा एक प्रोडक्ट पी बनेगा जो कि अभी हमें नहीं पता है, हम प्रोडक्ट डायरेक्ट नहीं लिखते हैं, उसको हम मैकेनिज्म के थ्रू देखेंगे तो प्रोडक्ट लिखेंगे। तो देखिए, ये बेस हमारे होते हैं। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो देखिए अब क्या है ईस्टर्स ऑफ सक्सीनिक एसिड, तो हमें पता होना चाहिए कि सक्सीनिक एसिड का स्ट्रक्चर क्या होता है। सक्सीनिक एसिड का स्ट्रक्चर यही पूछा गया है कि आपके मान इसमें जो Stobbe कंडेंसेशन होता है इसके स्टार्टिंग का स्ट्रक्चर बताइए, बहुत बार पूछा जा चुका है। तो जो सक्सीनिक एसिड होता है इसमें फोर कार्बन होते हैं और ये डाई बेसिक एसिड होता है। ये हमारा सक्सीनिक एसिड है। अब क्या बताया गया है कि इसके हम ईस्टर्स लेते हैं, इसके ईस्टर्स लेंगे तो ईस्टर्स क्या हो सकते हैं, हम यहाँ पे आपके C H two C O O R लगा दें, ओ ओ आर लगा दें, तो यही हमारा क्या हो गया, ईस्टर ऑफ सक्सीनिक एसिड। ठीक, ये अब जो हमारा ये आर हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है। आर बराबर हमारा सी टू एस फाइव भी है, आर बराबर सी एच थ्री हो सकता है, एंड डिफरेंट तरह के एल्काइल ग्रुप्स हो सकते हैं। जो हमारा इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा गया वो आर बराबर सी टू एस फाइव हो गया। कोई भी हम एल्डिहाइड या कीटोन ले लें, उसको हम ईस्टर्स की सबसे सक्सीनिक एसिड से रिएक्शन कराएं in the presence of any base and the product formed, वो हम वो क्या होगा, एक प्रोडक्ट पी बनेगा। तो क्या है, condensation of succinic acid esters with aldehyde या ketone in the presence of base to form product P is known as Stobbe condensation reaction. देखिए जो स्टॉबे कंडेंसेशन की रिएक्शन की बात होती है, हमें ये याद जरूर होना चाहिए कि इसमें आपका ये स्टार्टिंग होती है। ठीक, इतना समझ गए। अब हम बात करेंगे कि हम एक एग्जाम्पल लेंगे, स्पेसिफिक एग्जाम्पल लेंगे और उसको हम मैकेनिज्म के थ्रू सीखेंगे। इतना समझ गए कि हम रिएक्शन कैसे पहचानेंगे, कैसे पहचानेंगे, आपका ये हो गया। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, एग्जाम्पल की बात करें तो मान लीजिए हमने कीटोन ले लिया, क्या ले लिया, कीटोन ले लिया, और साथ में हमने चलिए O O R C two H five ले लिया, C two H five C O C two H five, और इसको हमने बेस की प्रेजेंस में सोडियम इथॉक्साइड के प्रेजेंस में ट्रीट कर दिया, और हल्का सा हम इसमें H प्लस भी डालेंगे, डाइल्यूट HCl डालेंगे, और एक हमारा प्रोडक्ट P बनेगा। यही हमारी रिएक्शन क्या है, एक स्टॉबे कंडेंसेशन रिएक्शन है। तो देखिए ध्यान से, हमने इसमें जो बेस यूज किया है सोडियम इथॉक्साइड यूज किया है, हमने ये नहीं यूज किए हैं KOH, NaOH, हमने एल्कली बेस नहीं यूज किए हैं। क्यों नहीं किए हैं? क्योंकि जो ये ईस्टर है ये इसको हाइड्रोलाइज कर देंगे इसके स्टार्टिंग सबस्ट्रेट में, इसलिए हम एल्कली बेस का यूज नहीं करते हैं, ये हमारे रिएक्शन के लिए सुइटेबल नहीं है। तो अगर यहाँ पे लिख लीजिए not used because hydrolyzed hydrolyzes esters into acid. तो क्या होगी हमारी रिएक्शन उतनी बेटर नहीं जाएगी जितनी जानी चाहिए, या हमें जो डिजायर्ड प्रोडक्ट चाहिए वो नहीं बनेगा। तो ये हमारी एक पूरा इसका बेसिक रिएक्शन हो गया। अब इसको हम मैकेनिज्म के थ्रू देखेंगे कि जो हमारा प्रोडक्ट P बनता है वो हमारा एक प्रोडक्ट क्या होता है और वो प्रोडक्ट कैसे बनेगा। हम यहाँ पे प्रोडक्ट अभी लिखेंगे, आप लोग स्पेस लिख छोड़ लीजिएगा, बाद में जो प्रोडक्ट बनेगा वो यहाँ पे आप लिख लेंगे। इतनी बात समझ गए? ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए, मैं रब करने जा रहा हूं। देखिए अब हेडिंग डालिए रिएक्शन मैकेनिज्म, रिएक्शन मैकेनिज्म। ठीक है, अब अगर रिएक्शन मैकेनिज्म की बात करें तो क्या होगा, ध्यान से देखिए, ये हमारा जो बेस है ये डिसोसिएट होता है, सबको पता है किसमें, Na प्लस और OET माइनस, यही हमारा एक बेस होता है। ठीक, ये क्या करेगा, ये स्टेप फर्स्ट में, ये स्टेप नहीं दिखाएंगे तभी कोई दिक्कत नहीं। स्टेप फर्स्ट में क्या होता है, हमारा डाई इथाइल सक्सीनिक एसिड आएगा, इसका नाम क्या है? डाई इथाइल सक्सीनेट। क्या नाम है? डाई इथाइल सक्सीनेट, ठीक, या सक्सीनिक एस्टर बोल दीजिए तो इससे अच्छा कुछ नहीं। फिर ये क्या करेगा, हमारा एक बेस आएगा, इससे रिएक्ट करेगा। अब बेस क्या करेगा आप लोगों को पता है, ध्यान से देखिए, ये जो H है इसके दोनों H देखिए इक्विवेलेंट हैं, और दोनों कैसे हैं? अल्फा हाइड्रोजन, ये जीरो पोजीशन, ये अल्फा कार्बन, ये अल्फा हाइड्रोजन। अल्फा हाइड्रोजन ये ग्रुप कैसा है? Minus I group. Minus I group होने की वजह से ये अल्फा हाइड्रोजन कैसे हो जाते हैं? एसिडिक। ठीक, देखिए दोनों इक्विवेलेंट हैं, ये क्या है? देखिए दोनों ये इक्विवेलेंट हैं, तो क्या करेंगे हम कहीं से भी एक प्रोटॉन हम रिमूव कर देंगे। जब प्रोटॉन रिमूव करेंगे तो हमारा ETOH, तो ये H प्लस एक्सेप्ट कर लेगा इससे। जब इससे H प्लस एक्सेप्ट करेगा तो यहाँ पे क्या आएगा? C H minus C O O E T और ये C H two C O E T. यही हमारा क्या बन गया? एक कार्बेनायन बन गया। ये कार्बेनायन बन गया। अब इस कार्बेनायन की अगर बात करें तो ये देखिए ये कैसा है, ये कैसा है, देखिए ये है हमारा resonance stabilise C H C O minus, यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये बेस का पार्ट एन ए प्लस आ जाएगा, साल्ट बना लेगा, ओ ई टी और C H two C O E T. जो ये रिजोनेंस स्टेबलाइज कार्बेनायन होता है, इसका नाम मैं आपको बहुत बार बता चुका हूं, क्या होता है? इनोलेट आयन। ठीक, तो क्या है फर्स्ट स्टेप क्या है, अगर फर्स्ट स्टेप का नाम रखें तो हम लिखेंगे कि abstraction of proton, abstraction of proton from ester by base, हम ये लिख लेंगे। तो पहला स्टेप क्या हुआ, हमने प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट कर लिया। तो देखिए ध्यान से, ये जो इनोलेट आयन है इसके ऊपर क्या है, निगेटिव चार्ज। तो जो इनोलेट होता है वो हमारा एक न्यूक्लियोफाइल होता है। क्या होता है? न्यूक्लियोफाइल। ठीक, इतना समझ गए। स्टेप फर्स्ट में क्या हुआ, एक बेस आया, सक्सीनिक एसिड के जो अल्फा हाइड्रोजन है वहां से उसने क्या किया, एक सिंपल सा प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट कर लिया और हमारा एक न्यूक्लियोफाइल जनरेट कर दिया। तो क्या हुआ, पहला स्टेप क्या, abstraction of proton from ester by a base, या इसका दूसरा नाम ले सकते हैं generation of a nucleophile. Nucleophile हमारा क्या है, एक इनोलेट आयन है। ठीक है, अब ये स्टेप फर्स्ट समझ गए। अब स्टेप फर्स्ट करने के बाद स्टेप सेकंड की बात करें हम, स्टेप सेकेंड की बात करें तो स्टेप सेकेंड में क्या होगा, हमारा जो कोई भी स्टार्टिंग दिया होगा कीटोन या एल्डिहाइड, वो कीटोन या एल्डिहाइड, हमने कीटोन लिया था, ठीक। ये कीटोन हमारे जो इनोलेट आयन जनरेट हुआ है, क्या जनरेट हुआ है, इनोलेट आयन। इस इनोलेट आयन से क्या होगा, देखिए ये न्यूक्लियोफाइल है, न्यूक्लियोफाइल इस पे क्या करेगा, अटैक करेगा, ये सेंटर प्लस और ये डेल्टा माइनस। तो यहाँ पे देखिए इसका इस पे एडिशन हो रहा है, तो सेकेंड स्टेप हमारा क्या है, nucleophilic addition of enolate to ketone. देखिए ये सेंटर डेल्टा पॉजिटिव, ये यहाँ पे अटैक करेगा इसे, फिर क्या बनाएगा, आर सी ओ माइनस, यहाँ पे आर, ये सी एच, ये सी ओ ओ ई टी, यहाँ पे क्या है एक और C H two C O O E T, ये हमारा बन गया एक प्रोडक्ट, ठीक। ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हमारा सेकेंड स्टेप का हुआ। अब क्या होगा, इसमें कुछ इंटरनल कन्वर्जन होंगे, उनको हम समझेंगे। आप इसको क्या करिए, नोट डाउन कर लीजिए और इसको बॉक्स में बंद कर लीजिए कि ये हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आगे रिएक्शन के लिए। तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन आपने कर लिया, ठीक, और ये Na प्लस का आ जाएगा, इस निगेटिव चार्ज कभी अकेला नहीं रहेगा, हमेशा अगर उसमें कोई पॉजिटिव चार्ज पड़ा हुआ है, यानी कोई Na मेटल मेटल का कैटायन पड़ा है, तो उस तुरंत साल्ट के फॉर्म में वो एग्जिस्ट करेगा। इतना समझ गए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरमीडिएट होने वाला है हमारे आगे रिएक्शंस के लिए, ठीक है। इसको समझ गया, नोट डाउन कर लीजिए पूरा, फिर मैं रब करने जा रहा हूँ। अब देखिए इसका जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसका स्ट्रक्चर अभी हम ऊपर लिख लेंगे तो ज़्यादा बेटर समझ में आएगा हमें। तो अगर हम इसकी बात करें तो इसको हमने थोड़ा ऊपर ऐसे लिख लिया, देखिए ध्यान से, ओ माइनस आर डैश, ये सी एच, ये सी ओ, ये ओ ई टी, ये सी एच टू, ये सी ओ ओ ई टी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मैं रब कर दे रहा हूँ, ठीक है, इतना समझ गए। हमने इसको ऊपर ऐसे लिख लिया है क्योंकि यहाँ से दो स्टेप पाथवे होंगे। आपको जब बुक्स में जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक स्टेप पाथवे लिखा होता है जिससे प्रोडक्ट बनता है, क्यों नहीं बनता है दूसरा, उसका भी हम आपको रीजन बताएंगे। तो यहाँ से इसके दो पाथवे होंगे, ठीक ठीक। पाथवे की बात क्या है, जो ये नेगेटिव चार्ज एनायन है, ठीक, ये अटैक करेगा, ये अटैक करेगा इस न्यूक्लियोफिलिक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पे, यहाँ पे, ठीक। और ये हो सकता है कहाँ पे अटैक करे, इस कार्बन पे। देखिए दोनों, ये भी क्या है, डेल्टा पॉजिटिव, ये भी डेल्टा नेगेटिव, ये डेल्टा पॉजिटिव, ये डेल्टा नेगेटिव, तो ये दोनों पे अटैक कर सकता है। मान लीजिए इस कार्बन का नाम हमने लिख दिया attack at carbon A, attack at carbon A, और ये कार्बन मान लीजिए क्या है आपका, attack at carbon B. Carbon B पे अटैक हो रहा है, कार्बन ए पे अटैक हो रहा है, तो हमारे किस तरह से बन सकते हैं। समझ गए कि दोनों पे अटैक करेगा, क्योंकि देखिए ये सी ओ ई टी है, ये आपका C H two C O E T है, दोनों पे अटैक करेगा। तो मान लीजिए हमने अटैक किया, यहाँ पे लिखेंगे हम attack at carbon A, attack at carbon A, ठीक। अब देखिए जब कार्बन ए पे अटैक करेगा तो इसकी अगर हम नंबरिंग की बात करें तो देखिए वन टू थ्री फोर, ठीक, ये वो, वो इसके ऊपर अटैक कर रहा है। कितने मेंबर की रिंग बन रही है, देखिए वन टू थ्री फोर मेंबर की रिंग बन रही है, और हमारा कुछ न्यूक्लियस ऐसा बनेगा, देखिए आर सी ओ आर डैश, ठीक, ये कहाँ पे अटैक करेगा, इस सी ओ माइनस और ये ओ ई टी, ये किससे अटैच है, ये अटैच है हमारा सी एच से, और ये सी एच अटैच है हमारा इस कार्बन से, और इससे क्या अटैच है, C H two C O O E T. ध्यान से देखिए, नंबरिंग कर लें, नंबरिंग गलत कभी नहीं होनी चाहिए। ये फर्स्ट कार्बन, ये सेकंड दिया था, ये थर्ड दिया था, ये हमने फोर मेंबर दिया था। फिर क्या होगा, ये यहाँ से ऐसे आएगा और यहाँ से ओ ई टी माइनस रिमूव हो जाएगा। तो क्या होगा, देखिए मैं फोर मेंबर रिंग बना रहा हूँ, one two three four member ring बना लिया मैंने, फोर मेंबर रिंग बना लिया। इस कार्बन पे देखिए सी ओ, यहाँ पे क्या है ऑक्सीजन, यहाँ पे क्या है आर और आर डैश, यहाँ पे क्या है एक सी एच है और इसके बगल में क्या लगा है C H two C O E T. इसका नंबर वन टू थ्री फोर, कुछ इस तरह से प्रोडक्ट बनेगा, जो कि प्रोडक्ट हमारा क्या है, मान लीजिए प्रोडक्ट हमारा ये एक्स है, ठीक, इसका एक्स है। तो देखिए अगर इसकी हम बात करें तो ये एक साइक्लिक ईस्टर बन गया। क्या, साइक्लिक ईस्टर। ईस्टर कितने मेंबर है, फोर मेंबर। जब फोर मेंबर रिंग होता है तो इसका नाम होता है जीरो अल्फा बीटा, ठीक है, अल्फा बीटा और गामा। ये सॉरी ये क्या है, अल्फा और बीटा, जिसको बोलते हैं beta lactone. Four member lactone is known as beta lactone. इतनी बात समझ गए। ये हमारा प्रोडक्ट ए बना, ठीक। अब क्या होगा, अब अटैक एट कार्बन बी भी हो सकता है। तो कार्बन बी का मान लीजिए नंबरिंग हमने कर लिया, इसका नंबरिंग कर लिया मैंने, मान लीजिए One prime, two prime, three prime, ये फोर प्राइम और ये फाइव प्राइम। तो बात समझ गए कि इसमें जब अटैक एट कार्बन बी होगा तो फाइव मेंबर रिंग बनेगी। देखिए कुछ ऐसा बनेगा, R dash O C O minus O E T, ये अटैक किया। इसके पास क्या है, सी एच टू। अभी इसके पास देखिए यहाँ पे क्या अटैच है, सी एच, ठीक, सी एच, और यहाँ पे ये इससे जुड़ा हुआ है, ये सी एच के पास क्या एक ग्रुप एक्स्ट्रा है हमारा सी ओ ई टी, ठीक। अब ध्यान से देखिए, नंबरिंग कर लीजिए, हमने इसको वन प्राइम दिया था, इस कार्बन को वन प्राइम, इस कार्बन को हमने टू प्राइम, इसको दिया था हमने थ्री प्राइम, इसको दिया था हमने फोर प्राइम, इस ऑक्सीजन को दिया था हमने फाइव प्राइम। फिर क्या होगा, ये यहाँ से ऐसे आएगा और ये निकल जाएगा। तो देखिए कितने मेंबर रिंग बनी, फाइव मेंबर रिंग बनी, माइनस ओ ई टी हम निकाल दें। फिर क्या होगा, यहाँ से फाइव मेंबर रिंग हम बना लें, चलिए बना लिया, फाइव मेंबर रिंग बना लिया। ये मान लीजिए हमारा सी ओ हो गया, यही सी एच टू, इसके पास क्या हो गया सी ओ ई टी, और यहाँ पे देखिए दो आर आर डैश, और यहाँ पे क्या आ गया ऑक्सीजन, ठीक, ये यही तो रहेगा देखिए, ठीक। अब ध्यान से देखिए, ये हमारा क्या है, एक फाइव मेंबर्ड साइक्लिक एस्टर, और साइक्लिक एस्टर को क्या बोलते हैं हम लोग, लैक्टोन। जब ये लैक्टोन होता है तो इसकी नंबरिंग होती है अल्फा बीटा गामा, तो ये हमारा बनता है इसमें एक गामा लैक्टोन। देखिए अब क्या हुआ, रिएक्शन में दो तरह के पाथवे फॉलो हुए और हमें दो तरह के प्रोडक्ट बने। तो हमें इसमें से मेजर कौन सा है और माइनर कौन सा है। आपका लोगों को बुक्स में ये वाला दिया होता है, ये वाला दिया नहीं होता है। ये क्यों नहीं दिया होता है, तो देखिए अगर आपको ऑर्गेनिक Chemistry की बात करें तो जो फाइव मेंबर रिंग होती है, मैं इसको यहाँ पे लिख रहा हूँ, जो फाइव मेंबर रिंग होती है मोर स्टेबल होती है as compare to four member ring. क्यों? क्योंकि इसमें बेयर स्ट्रेन ज़्यादा होता है। बेयर स्ट्रेन क्या होता है, मोर होता है। बेयर स्ट्रेन का मतलब क्या, एंगल स्ट्रेन इसमें ज़्यादा होता है, इसलिए ये क्या होती है, लेस स्टेबल। तो बात समझ गए कि ये हमारी रिंग मोर स्टेबल होती है क्योंकि इसमें लेस स्ट्रेन होता है।
इतना बात समझ गए। अब देखिए ये वाला ज़्यादा स्टेबल, ये वाला लेस स्टेबल, तो attack at carbon we would not follow, ये नहीं बनेगा, तो हमारा प्रोडक्ट क्या बनेगा, हमेशा गामा लैक्टोन बनेगा। तो जब जब बुक्स प्रेफर करेंगे तो उसमें लिखा होगा कि ऑलवेज फॉर्म्स गामा लैक्टोन, इसका रीजन आपका ये है। इतना बात समझ गए। तो ये हमारा एक बहुत ही क्रूशियल स्टेप हुआ। और एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि इसमें जो ईस्टर बनता है वो कौन सा होता है, बीटा होता है, गामा होता है या डेल्टा होता है, तो इसमें गामा लैक्टोन बनता है। आपको एग्जाम्स में इस तरह से बताना होता है। ठीक है, इतनी बात आप लोग समझ गए। ठीक, तो आइए अब क्या करते हैं, इसके आगे हम मूव करते हैं। ठीक, देखो समझना बहुत जरूरी है। अभी मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, वो ट्रिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगी, लेकिन समझना बहुत जरूरी है। ठीक, अब देखिए जो हमारा अगला स्टेप होगा, what ever the step कोई भी हो, चलिए मान लीजिए हमारा स्टेप थर्ड है, वो हमने अभी सेकंड तक पढ़ा है, स्टेप थर्ड हमने कर लिया। अब इस स्टेप थर्ड की अगर हम बात करें तो जो हमारा लैक्टोन बना हुआ है, ध्यान से देखिए, लैक्टोन वो आएगा, ध्यान से देखिए लैक्टोन आएगा। ठीक, ये लैक्टोन हमारा अभी भी रिएक्शन में क्या पड़ा होगा, बेस, वो बेस आएगा। बेस हमारा क्या है, ओ ई टी माइनस। ध्यान से देखिए ये वाला जो प्रोटॉन है, ये वाला प्रोटॉन, ये प्रोटॉन देखिए किससे अटैच है, हमारे ईस्टर ग्रुप से। ये ईस्टर ग्रुप अटैच होने की वजह से ये प्रोटॉन कैसा हो गया, एसिडिक। ठीक, ये प्रोटॉन एसिडिक होने की वजह से क्या हुआ, ये प्रोटॉन, ये बेस इसको क्या करेगा, अब्स्ट्रैक्ट कर लेगा और हमारा न्यूक्लियस कुछ ऐसा बनाएगा, R dash O C O C, ये सी है, सी माइनस हो जाएगा और हमारा यहाँ पे सी ओ टू ई टी लग जाएगा। ये रिजोनेंस स्टेबलाइज होगा, उससे कोई नहीं मतलब नहीं है, हम एक बार बता चुके हैं आपको। ठीक, ये बनेगा, ये हमारा एक कार्बेनायन जनरेट हो गया। क्या, कार्बेनायन। और ये कार्बेनायन कैसा होगा, रिजोनेंस स्टेबलाइज। आप लोग इसको रिजोनेंस स्टेबलाइज बना लीजिए इसके रिस्पेक्ट में। मैं बना दूं, चलिए मैं बना देता हूं। ठीक, रिजोनेंस स्टेबलाइज होगा तो क्या होगा, R R dash C O C H two, जब रिजोनेंस स्टेबलाइज होगा डबल बॉन्ड आएगा, यहाँ पे ओ माइनस हो जाएगा, ओ ई टी हो जाएगा, ये ऐसे रहेगा। ठीक, अब क्या है, अब इसमें क्या होगा, ध्यान से देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होने वाला है। ये जो लैक्टोन रिंग है ये बेस की प्रेजेंस में बहुत ही प्रोन होती है कि बेस की प्रेजेंस में रिंग खुल जाती है। यहाँ पे रिंग क्या होगी, ये ऐसे खुलेगी, देखिए ये ऐसे आएगा, रिंग ऐसे ओपन होगी। ठीक, देखिए इस और इस कार्बन के बीच में क्या होगा, डबल बॉन्ड बनेगा। डबल बॉन्ड की अगर हम बात करें तो ध्यान से देखिए, आर आर डैश, ठीक, देखिए डबल बॉन्ड बनेगा इस और इस कार्बन के बीच में, तो क्या होगा, मान लीजिए ये कार्बन वन है, ये कार्बन टू है, ये कार्बन वन, ये कार्बन टू, इसके बीच में बॉन्ड बन गया। यहाँ पे क्या है, सी ओ ई टी। ठीक, और ध्यान से देखिए इस कार्बन से क्या लगा हुआ है, कार्बन नंबर तीन, C H two C O O minus, और ये तुरंत एसिड है, साल्ट के फॉर्म में तुरंत पड़ा रहेगा। ध्यान से देखिए, नंबरिंग आपने कहीं से भी स्टार्ट कर दिया है, नंबरिंग आप कहीं से भी स्टार्ट कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप बस एक जेन्युइन नंबरिंग रखिए। यहाँ पर आईयूपैक नहीं चल रहा था, कुछ सिस्टम पीछे देख रहे होंगे कि सर वहाँ पे आपने नंबरिंग दूसरी तरीके से कर दी। नंबरिंग आप समझने के लिए कर लीजिए, हाँ जब आप बुक्स में एग्जाम्स में लिखें तो बहुत ही अच्छे से करें। ठीक, आपका ये हो गया। अब ये क्या होगा, ये देखिए हमारा क्या बन गया, ये फिर H प्लस प्रेजेंस, ये डाइल्यूट एसिड डालना है यहाँ पे, क्या डाइल्यूट एसिड डालना है। ठीक, जैसे ही डाइल्यूट एसिड डालेंगे ये साल्ट किसमें हो जाएगा, हाइड्रोलाइज हो जाएगा। R R dash double bond C O O E T, ये क्या हो जाएगा, C H two C O H. ठीक, अब ध्यान से देखिए ये हमारा प्रोडक्ट क्या है और इसकी बात करें तो देखिए अगर हम इस पोजीशन की अगर हम बात करें तो देखिए ये जी, ये, ये, ये जीरो पोजीशन, ये अल्फा, ये बीटा, तो alpha beta unsaturated esters, ester बनता है, या इसका एक दूसरा नाम और होता है alpha beta unsaturated half ester. मैं इसको आपको हाफ एस्टर क्यों बोल रहा हूं, जो आपने मॉलिक्यूल लिया था उसमें दो एस्टर थे, इसमें भी देखिए दो, एक एसिड ग्रुप पड़ा हुआ है, एक एस्टर पड़ा हुआ है, यानी एक एस्टर किसमें चेंज हो गया, एसिड में, इसलिए हमने इसका नाम दिया है alpha beta unsaturated half ester. यही हमारा रिएक्शन का क्या होता है, एक प्रोडक्ट होता है। क्या होता है, प्रोडक्ट। ये हमारा रिएक्शन का मेन प्रोडक्ट होता है। तो इतनी बात आप समझ गए। देखिए अब क्या होता है, हम जब कोई भी रिएक्शन पढ़ लेते हैं, ठीक है, अब उस रिएक्शन की एप्लीकेशन क्या होती है उसको हम अभी आगे कंटिन्यू करेंगे। हमने जो रिएक्शन पढ़ी है इसके आगे इंपॉर्टेंस क्या है उसको हम आपको बताते हैं। तो आप समझ गए कि स्टॉबे कंडेंसेशन क्या होता है। तो मैंने आपको जो पहला प्रोडक्ट बनाया था पी, तो वहाँ पे प्रोडक्ट की जगह इसको लिख लीजिएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि स्टॉबे कंडेंसेशन क्या होता है तो लिखिए condensation of condensation of esters of succinic acid with aldehydes or ketone in the presence of base to give product alpha beta unsaturated ester is known as Stobbe condensation. बात इतना समझ गए। और जो आपका इंटरमीडिएट बनता है, साइक्लिक एस्टर बनता है, उसका नाम क्या होता है, गामा लैक्टोन। और आप एक स्टार्टिंग याद कर लीजिए कि इसमें डाई इथाइल सक्सीनेट यूज होता है। इतना बात समझ गए, ये पूरी इसकी मैकेनिज्म है, ठीक है। अब इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, नोट डाउन करते रहिएगा, मैं आपको बताता हूँ। देखिए कोई भी रिएक्शन आपने पढ़ लिया, रिएक्शन की मैकेनिज्म क्या होती है हमारे एकेडमिक एग्जाम्स के लिए बहुत बेटर। लेकिन क्या करना होता है आपको, जब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में बैठते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, आपको मैकेनिज्म करने का इतना समय नहीं होता है, तो हम लोग किसकी तरफ जाते हैं, हम लोग ट्रिक की तरफ जाते हैं। तो अब हम आपको बताएंगे ट्रिक विदाउट मैकेनिज्म आपको प्रोडक्ट तुरंत मिल जाएगा। तो हेडिंग डालिए ट्रिक टू राइट, हेडिंग डालिए trick to write, trick to write product. यहाँ पे हेडिंग डालेंगे trick to write product, trick to write product without mechanism, without mechanism, यानी से नो टू मैकेनिज्म। मैकेनिज्म को क्या कहिए, बाय बाय, ठीक। तो देखिए हमें करना क्या है, पहले जो भी आपको कोई कीटोन दिया हो, कोई भी जो भी कीटोन दिया होगा, तो मान लीजिए हमको ये दिया था, ठीक, और हमारी स्टार्टिंग दोनों को ले लीजिए, दोनों को आपने लिख लिया, ठीक। यहां से इसके दोनों एच क्या करिए, ओपन करके लिख लीजिए। बात इतना समझ गए, ट्रिक बहुत आसान होने वाली है, बस एक आपको मॉडिफिकेशन करना है। इसके दो एच में से इसका एक एच टू से एक ही से क्या करिए, दोनों एच निकाल दीजिए, यानी यहां से क्या करना है, माइनस वाटर ग्रुप निकालिए। और साथ में जो ये remaining C H two C O E T वाला ईस्टर है, ये वाला ईस्टर, ये वाला नहीं, ये वाला ईस्टर जो कार्बन इनोलाइज नहीं किया है, यानी जहां से आपने सी एच टू वाटर निकाला है उसको छोड़ के इस वाले को, इसको कर दीजिए changes, change into, change into acid. क्या करिए, इसको एसिड में चेंज कर दीजिए, यानी ओ ई टी हटा के क्या कर दीजिए, एच लगा दीजिए, यानी आपको लगा दीजिए कि O E T replaced by replace by H, ठीक है, आप एच से रिप्लेस कर दीजिए और आपका प्रोडक्ट आपके हाथ में बन जाएगा। देखिए कितना आसान, देखिए ये सी ओ ई टी हो गया और आपने जो सी एच टू लिया था इसको क्या किया, एसिड में चेंज कर दीजिए। देखिए आपका वही प्रोडक्ट बन गया। ध्यान से देखिए, zero alpha beta, alpha beta unsaturated ester या हाफ एस्टर। तो आप लोग बात समझ गए कि Mechanism हमें कैसे करनी है। Mechanism आपने समझ लिया, यहाँ से लेके हमने स्टार्ट किया, यहाँ तक गए, हमारा एक प्रोडक्ट पी बना, उसमें हम सब कुछ सीख लेते हैं, है ना। Mechanism सीखने के बाद हमें हमेशा ट्रिक आनी चाहिए और वो ट्रिक Mechanism के बाद हम अप्लाई करेंगे तो देखिए आपका प्रोडक्ट एक स्टेप में बन गया। कभी भी मान लो आपको कोई कीटोन दिया हो तो आपको ट्रिक के आधार पे कर लेना है। तो मान लीजिए अगर आपको एक एग्जाम्पल दे दिया जाए, कोई भी एक एग्जाम्पल दे दिया जाए, चलिए मान लीजिए मैंने आपको आर आर न दे के मैंने आपको प्रोडक्ट को ये दे दिया, यहाँ पे आर डैश, ठीक, और C H two C O two. Mechanism आप लोग करते रहिएगा, ठीक है। आप ट्रिक के आधार पे देखिए, ट्रिक के आधार पे प्रैक्टिस एग्जाम्पल है। क्या करिए, इसका एच एच टू निकाल दीजिए और इसको क्या करिए, एसिड में चेंज कर दीजिए। लीजिए आपका प्रोडक्ट, सॉरी यहाँ पे आर डैश होगा, ये डबल बॉन्ड होगा, यहाँ पे सी ओ ई टी होगा और ये क्या हो जाएगा, C H two C O H. इतनी बात समझ गए, यही हमारा क्या है, एक प्रोडक्ट है। बात समझ गए, कितना आसान हो गया। अगर आप मक-, अगर आप बहुत इंथुसियाज्म है आपके अंदर तो क्या करिए, आप लोग इसको क्या करिए, इसको फिर से Mechanism लिखिए, आप यही प्रोडक्ट पाएंगे। तो आप लोग क्या करिए, घर पे कुछ Practice problems आप ऐसे करते रहिए। अब देखिए हमने पूरा पढ़ लिया कि हमारा जो ये होता है, ये Stobbe कंडेंसेशन क्या होता है, कैसे Mechanism फॉलो होती है, कौन से पाथवे के थ्रू फॉलो होती है, ये सब हमने पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे कि एक रिएक्शन की जो पढ़ते हैं उसकी एप्लीकेशन कैसे होती है और एग्जाम्स में कैसे कैसे क्वेश्चंस हमारे वेरी कर सकते हैं। तो अब हम नेक्स्ट सेक्शन की तरफ मूव करेंगे जिसका नाम है application of Stobbe condensation reaction. Okay, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पे दो प्रैक्टिस प्रॉब्लम लिख रखे हैं और इनके एप्लीकेशन हम देखते हैं। तो देखिए हम पहले यह वाली अभी स्किप कर रहे हैं क्योंकि थोड़ी बड़ी प्रॉब्लम है, इसको हम बाद में करेंगे, पहले इसको देख लेते हैं। ठीक, ये जो कंपाउंड होता है इसका नाम होता है टेट्रालोन।
क्या नाम होता है? टेट्रालोन। देखिए ये डाइथाइल सक्सीनेट ये बेस की प्रेजेंस में ट्रीट करेंगे, हम किससे करेंगे? हम ट्रिक से करेंगे। किससे? ट्रिक से। आप लोग क्या करिएगा, मैकेनिज्म के थ्रू करते रहिएगा। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, मैंने आपको क्या बताया था, ध्यान से देखिए, ये वाटर निकल जाएगा यहाँ से, तो इसके पास सी आएगा, ठीक, इसके पास क्या हो जाएगा, सी निकल जाएगा, तो इसके पास सी ओ ई टी रहेगा, और ये वाला जो सी एच टू होगा ये किसमें चेंज हो जाएगा, हमारा एसिड में। यही हमारा प्रोडक्ट पी बनेगा। ठीक, इतना बात समझ गए। अब देखिए जो हमने आपको यहाँ पे पहली एप्लीकेशन, इसको नोट डाउन कर लीजिए, जो मैंने आपको यहाँ पे पहली एप्लीकेशन लिख रखी है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ऐसे एग्जाम्स में आपके आता रहता है। ठीक है, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, ए से लेके ये अभी हम पढ़ चुके हैं, ये किसका एग्जाम्पल है, Stobbe Condensation Reaction का। तो इसको क्या करिएगा, इसके दो पाथवे होते हैं, पता है आपको, मैकेनिज्म करिए या ट्रिक करिए। तो मैकेनिज्म आप लोग करते रहिएगा, बिल्कुल सेम आएगा। ठीक, यहाँ पे आप लोग क्या करिए, ट्रिक से फॉलो करेंगे। ट्रिक से क्या होगा, तो ये देखिए ये ट्रिक से हम ए बना रहे हैं, ध्यान से देखिए। ठीक, ये सी एच थ्री ऐसे रहेगा, इस वाले पे से वाटर निकाला यहाँ से, देखिए यहाँ से क्या करेंगे हम, पहले वाटर निकालेंगे, ठीक, सी, और ये ओ ई टी ऐसे रहेगा, और यहाँ से किस में चेंज हो जाएगा, ये C H two C O O O H में। ठीक, अगर आप लोगों को मैकेनिज्म में दिक्कत होगी तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं मैकेनिज्म आपको बना के दे दूंगा। ठीक, अब देखो ये हमारा प्रोडक्ट बन गया, ये प्रोडक्ट हमारा ए है, यही हमारा Stobbe कंडेंसेशन का प्रोडक्ट है। जब कभी भी इसको एच बी आर और एसिटिक एसिड से ट्रीट करेंगे, क्या करेंगे, ट्रीट करेंगे, और साथ में इसको क्या करेंगे हम, रिफ्लेक्स करेंगे, तो ये टोटल पूरा ग्रुप क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा और एसिड बनेगा। यदि रिफ्लेक्स करोगे तो क्या होगा, सी ओ टू निकल जाएगा, बहुत बड़ी मैकेनिज्म होने वाली है। तो ये देखिए सी एच थ्री हो जाएगा। ठीक, क्या है, ये एच निकलेगा, जब इस पर ये डालेंगे तो ये क्या होता है, ये सी एच टू, ये सी एच टू, और यहाँ से सी ओ, फिर से हमारा क्या बन जाएगा, गामा लैक्टोन बनेगा। जब एसिटिक एसिड को, एच बी आर और एसिटिक एसिड के प्रेजेंस में इसको हम जब ट्रीट करते हैं अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एस्टर को, तो हमेशा गामा लैक्टोन बनेगा। क्या है देखिए, अल्फा बीटा गामा, 1 2 3 4 5, ये गामा लैक्टोन बना। अब गामा लैक्टोन बन गया, यही हमारा प्रोडक्ट बी होगा। ठीक, अब क्या होगा, जब हम इसको फिर से हम इन रीजन्स के प्रेजेंस में ट्रीट करते हैं, किसके, इस एसिड के प्रेजेंस में, तो क्या होता है, ये डायरेक्ट पता है ये बेस की प्रेजेंस में इलेक्ट्रॉन खुलेगा तो क्या बनेगा, एल्कोहल और एसिड बनेगा। पहले क्या बनेगा, एल्कोहल और एसिड बनेगा। फिर सोडियम अमलगम आता है, उसको क्या करेगा, हाइड्रोजनेट कर देगा और H हो जाएगा, और ये C H two, C H two, C O H बन जाएगा। ये, ये जो स्टेप है, ये जो स्टेप है यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक, इनकी मैकेनिज्म में आप मत पड़िएगा, मैकेनिज्म बहुत ही बड़ी हो जाएगी। सिंपल कन्वर्जन देखिए कि जब कभी भी H B R acetic acid डालेंगे तो यहाँ ये बनेगा गामा इलेक्ट्रॉन। इसको फिर जब हम सोडियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम अमलगम के प्रेजेंस में क्या करेंगे, हम ट्रीट करेंगे तो डायरेक्ट हमारा प्रोडक्ट ये बन जाएगा। ये प्रोडक्ट, ये दोनों स्टेप क्या हैं आपके ऐसे हैं, और डायरेक्ट आप प्रोडक्ट लिखना इसको सीख लीजिए, ठीक। अगर आप लोगों को मैकेनिज्म चाहिए तो मैं आपको मैकेनिज्म में अलग से बता सकता हूँ, ठीक। इतना समझ गए, यही हमारा प्रोडक्ट सी बन गया। क्या बन गया, प्रोडक्ट सी। अब इस प्रोडक्ट सी को क्या किया, इस प्रोडक्ट सी को फिर से ट्रीट कर दिया गया एसिड से। किससे ट्रीट कर दिया गया, एसिड से। तो और ये प्रोडक्ट जो सी बना हुआ है हमारा, क्या बना हुआ है, सॉरी मैंने उसको भी रब कर दिया, आई थिंक मेरे हिसाब से ये है R C H three C H two C H two, क्या हो गया, सी ओ एच, यहाँ पे क्या आ जाएगा, एच। ये हमारा प्रोडक्ट जो सी बना हुआ है इसको फिर से एसिड के प्रेजेंस में ट्रीट किया गया। मान लीजिए हमने एच टू एस ओ फोर ले लिया है, कोई भी एसिड हो सकता है आपका, एच थ्री पी ओ फोर भी हो सकता है, एच सी एल भी हो सकता है, एल्यूमिनियम क्लोराइड भी हो सकता है। तो जो ये रिएक्शन है it is an example of Friedel Craft acylation, Friedel Craft acylation reaction. सबको पता है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन क्या होती है, मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ। देखिए फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन में क्या होता है, पहले क्या होगा ध्यान से देखिए, C H two C H two, जो एच प्लस आता है ये ओ एच टू प्लस में चेंज होगा। फिर से क्या होगा, यहाँ से माइनस एच टू ओ निकल जाएगा, एक एसाइलियम आयन बनता है, बनता है सबको, फ्रीडल क्राफ्ट सबको आती होगी, मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा। C H two C H two C O plus, ये एसाइलियम आयन होता है, ये फिर से क्या होगा, रिजोनेंस स्टेबलाइज। अब ध्यान से देखिए एसाइलेशन रिएक्शन में होता क्या है कि फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में कि कोई भी इलेक्ट्रोफाइल, ये हमारा क्या है, इलेक्ट्रोफाइल, एक इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम पे अटैक करता है। यहाँ पे बेंजीन क्या है आपके इलेक्ट्रॉन रिच, इस पे क्या करेगा, अटैक करेगा। कैसे अटैक करेगा, ध्यान से देखिए। इसका मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन इस तरफ होगा, तो यहाँ पे जो डेल्टा पॉजिटिव आएगा, यहाँ पे डेल्टा नेगेटिव, और ये इसके ऊपर अटैक करेगा तो क्या बनाएगा, देखिए कितने मेंबर रिंग बनेगी, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। देखिए एक फाइव मेंबर सिक्स मेंबर रिंग तो पहले से थी, थी और एक सिक्स मेंबर रिंग और बनी बनी। अब देखिए जैसे ही बनी तो इसके पास क्या हो गया, ये बॉन्ड फॉर्मेशन हो गया। एक एच यहाँ से था, इसका नंबर दिया था वन टू थ्री, एक इसके पास क्या है सी एच थ्री थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव, ये हो गया सिक्स। अब देखिए ये सिस्टम क्या हो गया, यहाँ पे डेल्टा पॉजिटिव है, ये सिस्टम आपका नॉन एरोमेटाइज हो गया, ये हाईली अनस्टेबल हो गया, और तुरंत यहाँ से माइनस एच प्लस निकाल देगा ऐसे, और सिस्टम कैसा हो जाएगा, एरोमेटिक। देखिए एरोमेटिक, ये आपका कुछ ऐसा बन गया। देखिए क्या बन गया, टेट्रालोन डेरिवेटिव, टेट्रालोन डेरिवेटिव। तो देखिए इस रिएक्शन से हमने क्या किया, एक नेप्थलीन कंपाउंड लिया, उसको हमने वर्जियस रिएक्शन के थ्रू फॉलो किया, बेंजीन रिंग लिया था उसको हमने टेट्रालोन में बना लिया। अब इस टेट्रालोन को भी आप क्या कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं, इसको एरोमेटाइज कर सकते हैं। तो ये आपके रिएक्शन आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गई साइक्लिक कंपाउंड्स बनाने में। आप इससे क्या कर सकते हैं, पॉली एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन कंपाउंड्स भी बना सकते हैं, इसका आप यूज़ कर सकते हैं ए, इस, ए, वो स्टेरॉइड्स बनाने में। तो ये रिएक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गई। देखिए आपकी जो ये रिएक्शन है ये हमेशा एक थोड़ी एप्लीकेशन में आती है, जो मैंने आपको सेकंड पहली एप्लीकेशन बताई है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो हमेशा सोडियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम अमलगम आपको दे देगा एसिड की प्रेजेंस में, आपको प्रोडक्ट वो बनाना है। उसके बाद आपके वैरायटी ऑफ एग्जाम्पल्स वो आपके एग्जामिनर आपसे ले सकता है। अब क्या कर सकता है, इस टेट्रालोन को इस पर वोल्फ किश्नर रिडक्शन कर सकता है, इस पर आप क्लेमेंसन रिडक्शन कर सकता है, इस पर आपका फिर से वो क्या कर सकता है, एल्डोल कंडेंसेशन कर सकता है। देखिए इंट्रामोलिकुलर एल्डोल आपके, और यहाँ पे आपका देखिए ये एसिडिक प्रोटॉन हो गया, इस पे माइकल एडिशन भी कर सकता है। ठीक, तो ये रिएक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गई, बाकी दूसरी रिएक्शन के साथ कंबाइन में आती है। तो देखिए अब हम स्टॉप कंडेंसेशन को यहीं पे क्या कर रहे हैं, स्टॉप कर रहे हैं। अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कत है तो आप हमें लिख सकते हैं, मैं उसको आपको रिजॉल्व कर सकता हूँ।